जय हिंद, स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, ये Jharkhand बोर्ड इंटरमीडिएट के आर्ट्स के छात्रों के Geography के प्रैक्टिकल का प्रश्न पत्र, और मैं आज इस वीडियो में इस प्रश्न पत्र को शुरू से लेकर के अंत तक आपसे छात्रों को दिखाऊंगा। साथ ही साथ सभी प्रश्नों का उत्तर भी बताऊंगा। साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आपका जो मौखिक यानी कि वाइवा का एग्जाम लिया जाएगा तो उसमें कितना नंबर मिलेगा और आपका जो प्रैक्टिकल का कॉपी जमा किया जाएगा तो उसमें कितना नंबर मिलेगा। लेकिन दोस्तों, मैं इसके सभी प्रश्नों के उत्तर को आपको एक एक करके बताऊं, इससे पहले आपका जो आंसर बुक है उसे हम लोग देखें तो आप लोग इसमें देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर आपको रोल कोड लिखना है, यहाँ पर रोल नंबर लिखना है, यहाँ पर पंजीयन संख्या यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है और यहाँ पर विषय यानी कि Geography लिखना है और यहाँ पर लिपि, अगर आप हिंदी में आंसर देना चाहते हैं तो यहाँ पर देवनागरी लिपि लिखना है और अगर आप इंग्लिश में आंसर को लिखेंगे तो यहाँ पर रोमन लिखना है और यहाँ पर तिथि लिखना है। यानी कि आपका जो एग्जाम लिया जाना है 7 फरवरी से लेकर के 4 मार्च 2023 के बीच में, तो जिस दिन आपका एग्जाम लिया जाएगा तो उस तिथि को यहाँ पर लिखना है। तो दोस्तों, आपका जो उत्तर पुस्तिका है वो किस ढंग का है और कहाँ पर क्या लिखना है इसको हम लोगों ने देख लिया। इसके बाद चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपका जो प्रश्न पत्र है उसको शुरू से लेकर के अंत तक देखें और उसके उत्तर को देखें। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है Geography प्रैक्टिकल फुल मार्क्स 30, यानी कि आपका Geography का जो प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा तो उसमें फुल मार्क्स 30 है, जिसमें आपको पास होने के लिए 10 नंबर लाना जरूरी है। दोस्तों, वहीं पर आपका जो थ्योरी का एग्जाम होना है तो 35 35 70 नंबर का होगा, यानी कि प्रैक्टिकल 30 का और थ्योरी आपका 70 का। और दोस्तों, आपका जो प्रैक्टिकल का एग्जाम लिया जाना है तो इसमें आपको 3 घंटे का समय दिया जाएगा। और दोस्तों, इसमें मैं आप लोगों को बता दूं कि आपका जो एग्जाम हो रहा है तो इसमें आपको प्रैक्टिकल में अलग से पास करना होगा और थ्योरी में अलग से पास करना होगा। ऐसा नहीं कि थ्योरी में अगर आप 70 में 70 ले आएंगे और प्रैक्टिकल में फेल हो जाएंगे तो आप पास हो जाएंगे, आपको फेल कर दिया जाएगा। इसीलिए आपको इस प्रैक्टिकल के एग्जाम में भी पास होना जरूरी है। दोस्तों, इसका हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो पहला प्रश्न पूछा गया है वह है कि निम्न आंकड़ों से माध्य ज्ञात करें, यानी कि यहाँ पर जो आंकड़ा दिया गया है इस आंकड़े से माध्य निकालना है। माध्य, माध्यिका, बहुलक आप लोग तो मैथमेटिक्स में पढ़े ही होंगे, तो उसी के आधार पर आपको यहाँ पर माध्य निकालना है, जिसमें वर्ग अंतराल दिया गया है, छात्र संख्या दिया गया है, जिसमें वर्ग अंतराल 20 से 30 के बीच में 8 छात्र हैं, 30 से 40 के बीच में 15 है, 40 से 50 के बीच में 25 है, 50 से 60 के बीच में 30 है और 60 से 70 के बीच में 14 है और 70 से 80 के बीच में 8 है। तो इसका माध्य निकालना है। तो दोस्तों, इसका माध्य कैसे निकलेगा आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसका उत्तर तैयार है। आप लोग देख सकते हैं जहां पर दिया गया वर्ग अंतराल छात्र संख्या जो आपके प्रश्न पत्र में भी था, लेकिन यहाँ पर आपको आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले इसको जोड़ देना, यानी कि सिग्मा एफ जो है निकालना है। तो इसको जब हम लोग जोड़ेंगे तो यहाँ पर 100 हो जाता है। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो इसमें आपको जो है वर्ग चिन्ह भी निकालना है। तो वर्ग चिन्ह कैसे निकलता है, तो इसमें जो है निम्न सीमा और उच्च सीमा दोनों को जोड़ देने देंगे और दो से भागा दे देंगे, यानी कि दोनों को जोड़ने के बाद जब भागा देंगे तो 20 और 30, 50 को दो से भागा देंगे तो 25 आएगा। तो इस तरह से पहला का जो है वर्ग चिन्ह निकल गया। इसका देखिए यहाँ पर अंतराल कितना है, 10 10 का है, है कि नहीं, 30 40 40 50 50 60 60 70 70 80, यानी कि 10 10 का अंतराल है। तो यहाँ पर 25 था तो यहाँ 35 होगा, यहाँ पर 45, यहाँ 55, यहाँ 65, यहाँ 75। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो यहाँ पर देख रहे हैं एफ और एक्स निकल गया। अब जो है एफ एक्स निकालना है, तो एफ एक्स कैसे निकलेगा, तो ये दोनों को गुना कर देना है। तो 8 और 25 को गुना करेंगे तो 200 होगा, 15 और 35 को गुना करेंगे तो 525 होगा, 25 और 45 को गुना करेंगे तो 1125 हो जाएगा, 30 और 55 को गुना करेंगे तो 1650 हो जाएगा, और 14 को 65 से गुना करेंगे तो 910 और 8 को 75 से गुना करेंगे तो 600। तो इस तरह से आपका एफ एक्स निकल गया। इसके बाद इसको हम लोग यहाँ पर जोड़ देते हैं। दोस्तों इसके बाद आगे हम लोग बढ़ें तो आपका जो माध्यक है तो उसका फॉर्मूला को यहाँ पर लिखेंगे, यानी कि माध्यक बराबर सिग्मा एफ एक्स बटे में सिग्मा एफ, और इसको जो है यहाँ पर पुटअप कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका सिग्मा एफ एक्स कितना है, 5010 है, तो इसको यहाँ पर लिख दिए। और यहाँ पर आपका देखिए सिग्मा एफ कितना है, 100 है, तो यहाँ पर 100 लिख दिए। इसके बाद इसको इससे भागा कर देंगे तो आपका पचास दशमलव एक आता है, यानी कि इस तरह से आपका जो है इस प्रश्न का माध्य जो था वो निकल गया। माध्य कितना है, पचास दशमलव एक है। तो दोस्तों इस तरह से आपका जो पहला प्रश्न था उसके उत्तर को हम लोगों ने देखा। इसके बाद आपका जो दूसरा प्रश्न है जिसमें यहाँ पर दिया गया है कि दिए गए आंकड़े की सहायता से एक वृत्त आरेख की रचना करें। इस प्रश्न में आपको वृत्त आरेख बनाना है कि गोलाकार जो होता है ना 360 डिग्री वाला, तो उसको बनाना है। तो इसको कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर आपका जो आंकड़ा दिया गया भारत में फसलों के उत्पादन का, जिसमें फसल का नाम यहाँ पर है, उत्पादन लाख टन में यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर जो गेहूं देख रहे हैं 700 लाख टन का उत्पादन हो रहा है साल भर में, गन्ना का एक, एक सौ अस्सी लाख टन है और मकई का तिरासी टन है और अन्य तेईस टन है। तो इसका जो है एक वृत्त आरेख बनाना है, तो कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों इसका भी उत्तर देखिए आप लोगों का तैयार है, जिसमें सबसे ऊपर में लिखना है भारत में फसलों का उत्पादन और नीचे यहाँ पर दिया गया फसल का नाम, यहाँ पर उत्पादन लाख टन में, यानी कि आपके जो प्रश्न पत्र में दिया गया था वो यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद इसमें आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले जो काम करना है कि इन सबों को जोड़ देना है। तो यहाँ पर हम लोग जोड़ देंगे 700, 180, 83 और 23 को, तो टोटल आपका कितना आएगा, 986 आ जाएगा।
इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और एक एक करके सबका कोणीय मान निकालेंगे। तो दोस्तों गेहूं का जो आपका जो देख रहे हैं लाख टन में 700 लाख टन है, तो इसका कोणीय मान कितना होगा, तो इसमें जो है 700 बटे नौ सौ छियासी गुना तीन सौ साठ करेंगे तो इसमें आपका आ जाएगा दो सौ पचपन दशमलव अंठावन। तो इस तरह से पहले का कोणीय मान निकल गया। इसका गन्ना का जो कोणीय मान है इसको जब हम लोग निकालेंगे तो 180 बटे नौ सौ छियासी गुने तीन सौ साठ बराबर कितना हो जाएगा, ये जो प्रक्रिया करेंगे तो पैंसठ दशमलव बहत्तर आ जाएगा। इसका मकई का निकालेंगे तो तिरासी बटे नौ सौ छियासी गुने तीन सौ साठ, तो ये आपका तीस दशमलव तीस आएगा। इसके बाद अन्य का आपका जो कोणीय मान है वो तेईस बटे नौ सौ छियासी गुने तीन सौ साठ है, तो इसको भी ये प्रक्रिया करेंगे गुना भागा का, तो इसमें आठ दशमलव चालीस आएगा। और इस तरह से हम लोग इन सबको जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 360 डिग्री आ जाएगा। यानी कि आपका जो ये वृत्त है, वृत्त जो है कितने डिग्री का होता है, 360 डिग्री का होता है। तो वो आपका जो है यहाँ पर आ गया, मतलब आपका जो ये जो प्रक्रिया था जोड़ घटा गुना भाग का, ये सही था। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और इस पर आधारित जो आपका जो कहा गया था वृत्त चार्ट बनाने, तो वो अब बनाएंगे। तो दोस्तों वृत्त चार्ट आप कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए आपका जो परकाल होता है, स्टोमन बॉक्स या ज्योमेट्री बॉक्स जिसको कहते हैं, उसमें जो आपका परकाल होता है, तो यहाँ पर जो मेंटल होता है सुई के जैसा यहाँ पर रख देना है। इसका पेंसिल से उसको चारों तरफ घुमा देना है, पूरा गोल कर देंगे। गोल करने के बाद जो चांद होता है तो चांद को यहाँ पर रखेंगे एक बार, और इसमें जो 180 डिग्री वाला बनाएंगे, फिर इधर घुमा देंगे तो आपका जो है बाकी का जो है वो बना देना है, यानी कि कुल मिलाकर के दो सौ पचपन दशमलव अंठावन डिग्री का कोण ये जो है आपका ये स्पेस खाली छोड़ना है जो आपका गेहूं का है। इसके बाद हम लोग आगे जाएंगे और आगे जो आपका निकला हुआ था इसका देखिए गन्ना का कितना था पैंसठ दशमलव बहत्तर, तो इसका जो है यहाँ पर जो है फिर से चांद को रखेंगे और इसके इतने कोण को जो है पैंसठ दशमलव बहत्तर वाला जो है ये बनाएंगे। इसके बाद आगे हम लोग जो है मकई वाला भी बना देंगे, जिसमें यहाँ जो है तीस दशमलव तीस, ये थोड़ा बड़ा होता है ये छोटा होता है, यहाँ गलती हुआ है हमसे, आप लोग सुधार लीजिएगा। तो ये जो है यहाँ पर तीस दशमलव तीस कर देना है। इसके बाद ये आपका होगा आठ दशमलव चालीस। तो इस तरह से आपका जो आंसर है वो तैयार हो जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने दो प्रश्नों के उत्तर को देख लिया। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो तीसरा प्रश्न है वो तीसरा प्रश्न क्या पूछा गया है कि प्राथमिक आंकड़े क्या हैं, प्राथमिक आंकड़े एकत्रित करने की विभिन्न विधियों का वर्णन करें। तो दोस्तों इसका जो उत्तर है चलिए हम लोग देखते हैं पीडीएफ के माध्यम से।
और दोस्तों यह जो प्रश्न है आपका कुल मिलाकर के 10 नंबर का प्रश्न है, यानी कि इसका जो उत्तर है थोड़ा लंबा लिखना है। और इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे कि प्राथमिक आंकड़े वे आंकड़े होते हैं जिन्हें किसी शोधकर्ता द्वारा स्वयं अथवा संस्था द्वारा एकत्रित किया जाता है और इन्हें स्वयं पूछकर या प्रश्नावली बनाकर एकत्रित किया जाता है। आगे लिखना है कि सामान्यतः इन्हें प्राप्त करने की निम्नलिखित विधियां हैं। तो कौन कौन सी विधियां हैं? पहली विधि है व्यक्तिगत प्रेक्षण, दूसरी विधि है साक्षात्कार, तीसरी विधि है प्रश्नावली, चौथी विधि है अनुसूची और पांचवी विधि है अन्य विधि। और दोस्तों ये जो विधियां हैं इसको हम लोग डिटेल में इस तरह से लिख सकते हैं, चूंकि ये 10 नंबर का है। और इसमें पहला पॉइंट में लिखना है व्यक्तिगत प्रेक्षण, और इसमें लिखना है कि इसके अंतर्गत किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह द्वारा प्रत्यक्ष प्रेक्षण द्वारा आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं। और इसमें प्रेक्षक व्यक्ति या समूह स्वयं क्षेत्र में जाता है और अपनी आवश्यकता से संबंधित आंकड़े एकत्रित करता है। और ध्यातव्य है कि प्रेक्षक को वैज्ञानिक दृष्टि वाला एवं निष्पक्ष होना चाहिए, तभी उसके आंकड़े अधिक प्रमाणिक होंगे। तो इस तरह से पहले पॉइंट को हम लोगों ने देख लिया पूरा डिटेल से। इसका दूसरा पॉइंट है साक्षात्कार, और इसमें लिखना है कि इसके अंतर्गत प्रेक्षक या फिर कहें कि व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह अध्ययन क्षेत्र के कुछ व्यक्तियों से संपर्क बनाता है और उनसे बातचीत के द्वारा सूचनाएं एकत्रित करता है या प्राप्त करता है। और यह ध्यान रखना चाहिए कि उत्तर देने वाला व्यक्ति गंभीर तथा क्षेत्र की जानकारी के प्रति जागरूक हो, तभी उससे सही एवं प्रमाणिक सूचनाएं मिलेगी। इसके बाद आगे लिखना है कि प्रेषक को अपने उद्देश्य के विषय में भी व्यक्ति को सही जानकारी देनी चाहिए ताकि वह गंभीरता से प्रेक्षक के प्रश्नों का उत्तर दें। तो इस तरह से दूसरे पॉइंट को भी हम लोगों ने देखा। इसका तीसरा पॉइंट है प्रश्नावली अनुसूची, और इसमें लिखना है कि इसके अंतर्गत अध्ययन क्षेत्र से संबंधित वांछित जानकारी प्राप्त करने के लिए एक प्रश्नावली तैयार की जाती है और क्षेत्र के जागरूक एवं गंभीर व्यक्तियों के पास भेजा जाता है और उनके उत्तरों से प्राप्त निष्कर्षों से प्राथमिक आंकड़े तैयार किए जाते हैं। आगे इसमें है कि इस विधि का सबसे बड़ा गुण यह है कि प्रश्नावली दूर दराज के क्षेत्रों में भी भेजी जा सकती है, किंतु इसका दोष यह है कि जहां साक्षरता का स्तर निम्न है वहां यह विधि उपयोगी नहीं है। इसका दोस्तों इसी में हम लोगों को लिखना है कि क्योंकि पढ़े लिखे लोग ही प्रश्नावली का उत्तर दे सकते हैं। इसका चौथा पॉइंट में अनुसूची है और इसमें लिखना है कि यह प्रश्नावली की ही भांति होती है, किंतु इस अर्थ में भिन्न होती है कि इसमें प्रेक्षक उत्तर स्वयं भरता है, जबकि प्रश्नावली में उत्तर देने वाला ही उत्तर भरता है। और इसका एक लाभ यह है कि इसमें शिक्षित एवं अशिक्षित दोनों तरह के लोगों से सूचनाएं प्राप्त की जा सकती है। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ें तो इसमें लिखना है कि भारतीय जनगणना इसी प्रकार की होती है। इसका दोस्तों पांचवा पॉइंट इसमें दिया गया है अन्य विधि, और इसमें लिखना है कि इसमें उपर्युक्त विधियों के अतिरिक्त कुछ अन्य विधियों को अपनाकर आंकड़े प्राप्त किए जाते हैं, जैसे किसी क्षेत्र के मृदा एवं जल के गुणों से संबंधित आंकड़े सीधे मृदा किट एवं जल किट का प्रयोग करके प्राप्त किए जा सकते हैं। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो इसमें जो आगे लिखा हुआ है कि इसी तरह क्षेत्रीय कृषि वैज्ञानिक फसलों एवं वनस्पतियों के स्वास्थ्य संबंधी आंकड़े प्राप्त कर लेते हैं और इसी तरह के जलवायु संबंधी आंकड़े क्षेत्र में मौसमी अंतरों की। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो इसमें लिखा हुआ है कि स्थापना एवं उनके प्रेषण द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं, और आगे लिखा हुआ है कि वर्तमान समय में कृत्रिम उपग्रहों द्वारा भी आंकड़े प्राप्त किए जाते हैं। और दोस्तों इसी में आपका जो दूसरा यानी कि अथवा में भी एक प्रश्न था, यानी कि दोनों में से किसी एक का उत्तर देना था, तो पहले का उत्तर हम लोगों ने लिख लिया, अब दूसरे का भी उत्तर देख लेते हैं, लेकिन आप लोग एग्जाम में एक ही का लिखिएगा, दोनों का उत्तर नहीं लिखिएगा। और दोस्तों इसमें जो प्रश्न पूछा गया कि भौगोलिक सूचना तंत्र यानी कि जीआईएस क्या है और भौगोलिक सूचना तंत्र के लाभ या फायदे क्या हैं, तो इसका उत्तर हम लोग कैसे लिखेंगे। इसका उत्तर होगा कि भौगोलिक सूचना तंत्र विभिन्न उपकरणों का एक समूह है जिसमें आंकड़ों का एकत्रीकरण, भंडारण, पुनः प्राप्ति, परिवर्तन, स्थानिक प्रदर्शन एवं विश्लेषण आदि की क्षमता विद्यमान है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने भौगोलिक सूचना तंत्र यानी कि जीआईएस का क्या अर्थ है उसे देख लिया। इसके बाद हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भौगोलिक सूचना तंत्र के लाभ या फिर फायदे क्या हैं। तो इसका उत्तर लिखना है कि भौगोलिक सूचना तंत्र के निम्नलिखित लाभ हैं, जिसमें पहला लाभ है कि किसी भी क्षेत्र के आंकड़े एवं मानचित्र त्वरित गति से प्राप्त किए जा सकते हैं। दूसरा लाभ है कि मानचित्रों एवं आंकड़ों में परिवर्तन या हेरफेर त्वरित गति से किए जा सकते हैं। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो तीसरा लाभ है कि स्थानिक परिचालकों का समन्वित सूचनाधार पर अनुप्रयोग करके सूचनाओं के नए समूह उत्पन्न किए जा सकते हैं। इसका चौथी लाभ है कि आंकड़ों के गुणन्यास का विश्लेषण करके मानचित्र आलेखित किए जा सकते हैं। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो अंतिम इसमें लाभ दिया गया है कि प्रयोक्ता प्रदर्शित किए जाने वाले स्थानिक लक्षणों के बारे में प्रश्न पूछ सकते हैं और संबंधित गुण न्यास को प्रदर्शन एवं विश्लेषण के लिए निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने जो 10 नंबर का आपका जो प्रश्न था, तीसरा प्रश्न, उसके उत्तर को देख लिया। इसका चौथे नंबर में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है प्रायोगिक अभ्यास पुस्तिका, यानी कि आपका जो प्रैक्टिकल का कॉपी है, फाइल है, उसे जब आप जमा करेंगे तो उसका अलग से नंबर मिलता है और उसके लिए आपको 5 नंबर दिया जाएगा। वहीं पर आपका जो मौखिकी यानी कि वाइवा का एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव या किसी तरह के प्रश्न आपके टीचर के द्वारा पूछे जाएंगे वहां पर, तो उसके लिए आपको 3 नंबर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग यहाँ पर देखें तो आपका जो नंबर का विभाजन है इसमें आपका 6 नंबर दिया जाएगा, इसके बाद ये जो दूसरा नंबर में था इसमें छः नंबर है, यानी कि छः छः बारह हो गया। और ये आपका दस नंबर का है जिसमें लंबा आंसर जाता है, तो ये आपका दस नंबर का है, तो टोटल कितना हो गया, बाईस हो गया। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो इसमें आपका कितना है, पाँच है, इसमें तीन है, तो आठ है, यानी कि टोटल मिलाकर के आपका जो तीस नंबर का एग्जाम होना है तो वो आपका कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों इस तरह से आज आपसे Jharkhand बोर्ड के इंटरमीडिएट के छात्रों के Geography के प्रैक्टिकल से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो था। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा तो Like कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और साथ ही साथ इसी तरह के वीडियो के लिए आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand.